Word of the day is Flotsam Flotsam याद करने के लिए आप इसको ब्रेक करी है Floating सामान तो अगर कोई भी सामान कोई भी water body के उपर float कर रही है Generally वो waste सामान है या कूड़ा है या कच्छड़ा है जिसका कोई use नहीं है तो Flotsam का मीनिंग ही यही है People or things regarded worthless मतलब या चाहे वो people हो चाहे वो things हो जिनका कोई existence से हमें फरक नहीं पड़ता They are wastage तो उसी को बोलते हैं Flotsam तो इसका हम sentence में usage अगर हम देखना चाहें तो ऐसा आपको कही ना कहीं Newspaper Headlines में दिखेगा Community Flotsam या room was cleared of Flotsam Flotsam इसलिए आया है किमकि कभी-कभी जब समुंदर में C पहले टूट जाता था वो जो float करता रहता था उसका रेकेज जो टूटा-फूटा समान है उसको float sum मोल देते हैं वो floating समान है लेकिन वो समान का कोई value नहीं होता था क्योंकि वो समुंदर में पहले कोई जा पाते थे जहां पर टूट जाता था वो ही पर float करता था वो अर्थले स्ट्रिक चीज़ जाता